हेलो गाईज और वेलकम तो मुवी जड़ा दिजस जोती नाहांग दोस्तों फिलहाल मैं जस मुवी का ट्रेलर देखकर आ रही हूँ देखने के बाद डेफिनेटली एक प्राउड फीलिंग है गुस्बम्स खड़े हो रहे हैं रोंगटे खड़े कर देने वाला ट्रेलर है ज इसके बाद इंडियन गवर्मेंट ने फैसला लिया था कि पाकिस्तान को उन्हीं की भाषा में समझाया जाएगा कि हम चुप रहने वालों में इसे नहीं है जी हाँ पाकिस्तान पर जो सर्जिकल स्ट्राइक इंडिया की तरफ से हुआ था उस स्टोरी पर बेस्ट है ये एक तही दिल से सिल्यूट करना चाहूंगे इंडियन सोलजर्स को जिस तरीके का पेशन्स इंडिया है जिस तरीके का प्रेशर इंडिया बॉर्डर पर हैंडल करती है कही न कही वो अपने आप में एक वाकई काभिले तारीफ बात है और सिर्फ तारीफ करने से कुछ नहीं कहीं न कहीं हमें अपना बिट करना होगा खेर अगर मैं इस ट्रेलर की बात करूं दोस्तों तो ट्रेलर में जो है तमाम एस लेवल अफ परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी जहां एक तरफ परेश रावल है यामी गौतम है विकी कॉशल लीड रोल में नजर आ रहे हैं एक दो डायलोग काफी जादा जो ट्रेलर में रिवील के गए हैं बहुत साथा पावफुल लग रहे हैं सुनने में जैसा कि यामी गौतम कहती हैं कि वो सामने जो टेरिस्ट होता है उससे सवाल करती हैं और जब वो जवाब नहीं देते हैं तो वो कहते हैं तेरे अक्रोट पाकिस्तान को उन्हीं की भाषा में समझाने का वक्त आ गया है तो कहीं न कहीं बात भी सही है पाकिस्तान को आक्चल में उन्हीं की भाषा में बात समझाई जानी चाहिए साथी साथ ट्रेलर जब अपने एंडिंग की तरफ आता है तो अधित्या ने अधित्या जो किस फि तो इसमें भी डेफिनिटली एक्सपेक्ट किया जा सकता है। हाला कि स्टोरी की जो लाइन है वो थूआउट दे स्टोरी वो समझ में आ रहा है कि एक सीरियस नोशन पर ही फिल्म चल रही है। तो आप एक अच्छी स्टोरी एक अच्छा एक्जिकुशन एक अच्छी परफॉर्मेंस सभी सितारों से एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस मूवी में वहीं अगर मैं बात करूँ सर्जिकल स्ट्राइक की तो जिस तरीके से देखना ये इंपॉर्टन होगा इस फिल्म में कि किस त अच्छी स्ट्राइक है तो तुमाम चीजों को ध्यान रखते हुए मैं अपनी तरफ से इस ट्रेलर को देना चाहूंगी फोर स्टार्स बिकस कही ना कहीं एक एक एंटर्टेन्मेंट भी ज़रूरी है तो इस सीरियस मीडियम से एंटर्टेन्मेंट जो पहली बार आ रहा है तो कहीं ना कहीं देखना यह होगा कि यह किस तरीके से टर्न आउट होता है अभी तक हमने इंडिया वर्स पाकिस्तान से रिलिके बहुत सारी फाइट्स देखे हैं लेकिन यह कहीं ना कहीं जिस तरीका एक सर्जिकल स्ट्राइक है जो इंडिया ने परफॉर्म किया था उस